You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need.
हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? आज हम पढ़ने वाले हैं कक्षा छठी का पाठ ग्यारह, जिसका नाम है प्रकाश, छायाएँ एवं परावर्तन। प्यारे बच्चों, इस पाठ में हम प्रकाश के संबंध में सीख रहे हैं। प्रकाश के होने से ही हम अपने चारों ओर अनेक प्रकार की रंग बिरंगी वस्तुएँ देख पाते हैं। साथ ही प्रकाश के वस्तुओं के आर पार होने या न होने के आधार पर वस्तुओं को हम तीन वर्गों में वर्गीकृत करते हैं, जैसे पारदर्शी, अपारदर्शी और पारभासी। इसके अलावा बच्चों, प्रकाश के अपने कुछ गुण होते हैं, जैसे जब प्रकाश के पथ में कोई अपारदर्शी वस्तु आ जाती है तो छाया बनती है। और दूसरा गुण है कि प्रकाश सदैव सरल रेखा में गमन करता है। और तीसरा है दर्पण, परावर्तन से हमें स्पष्ट प्रतिबिंब प्राप्त होते हैं। आज हम प्रकाश सरल रेखा में गमन और परावर्तन से प्रतिबिंब के संबंध में क्रियाकलाप करने वाले हैं। तो चलिए सीखते हैं अपने क्रियाकलाप की सहायता से प्रकाश का सरल रेखा में गमन और परावर्तन। प्यारे बच्चों, इस क्रियाकलाप को करने के लिए चित्र में दिखाए अनुसार कंघी, दर्पण और टॉर्च को स्थापित कीजिए। अब आप देख सकते हैं कि प्रकाश कंघी की बीच से किस प्रकार निकल पा रहा है और जहाँ-जहाँ कंघी के द्वारा प्रकाश का रास्ता रोका गया वहाँ पर कंघी की छाया बन गई और कंघी के बीच से रास्ता मिलने पर प्रकाश सीधी रेखा में गमन करता हुआ दर्पण के द्वारा परावर्तित हो रहा है और एक बड़ा ही अच्छा सा पैटर्न यहाँ हमें नज़र आ रहा है और ये सब हो पा रहा है दर्पण के द्वारा प्रकाश का परावर्तन होने और प्रतिबिंब बनाने के कारण ऐसा होता है। और बच्चों, यह क्रियाकलाप सुझाता है कि दर्पण अपने ऊपर पड़ने वाले प्रकाश की दिशा को बदल देता है।
यहाँ वर्णन किया गया क्रियाकलाप यह दर्शाता है कि प्रकाश सरल रेखा के अनुदिश गमन करता हुआ दर्पण से परावर्तित हो जाता है। तो यह था अपना आज का क्रियाकलाप। फिर मिलेंगे। धन्यवाद।